नमस्कार सर, स्वागत करते हैं आप सभी का अपने एक और नए वीडियो bikaumakan चैनल पर। दोस्तों, जहां पर आज हम आपके लिए लेकर आ चुके हैं बैंक द्वारा खाली कराया गया यह मकान लेकर, जो कि दो मंजिल का बना हुआ मकान है। तो दोस्तों, अगर आप इस मकान को ख़रीदना चाहते हैं और आप इस बने हुए मकान के बारे में अगर पूरी तथा कंप्लीट जानकारी को हासिल करना चाहते हैं तो सारी जानकारी प्राप्त करने के लिए बने रहिए आप सभी हमारे इस वीडियो के अंत तक। चैनल पर प-, दोस्तों पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन की घंटी का बटन दबा दें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे और आप इस वीडियो को सबसे पहले देख सकें। तो दोस्तों, यह जो मकान आपको दिखाया जा रहा है, यह मकान पूरे दो मंजिल का बना हुआ है और लगभग यह मकान आपको 600 स्क्वायर फीट की जगह, जगह में बना हुआ देखने को मिल जाता है। इस मकान में आपको रूम की संख्या जो मिल जाती है दोस्तों, तो आपको इस मकान में आपको रूम की संख्या लगभग आपको इसमें सात बने हुए रूम देखने को मिल जाते हैं, जिसमें से तीन bedroom, double toilet, bathroom, kitchen, बरामदा, बालकनी, डेयरिंग एरिया हॉल और गाड़ी पार्किंग की सुविधा देखने को मिल जाती है। इस bikaumakan में आपको TV, fridge, cooler, washing machine, ceiling fan, sitting fan, छत वाले फैन लगे हुए देखने को मिल जाते हैं। वहीं पर दोस्तों, इस मकान में आपको दो प्रकार की एसी लगी हुई देखने को मिल जाती है, जो कि एक आपको नॉर्मल एसी देखने को मिल जाएगी और एक आपको सिटिंग एसी देखने को मिल जाएगी। बात कर लेते हैं इस मकान के प्राइस के बारे में। तो दोस्तों, ऑनर ने अपने इस bikaumakan का प्राइस सिर्फ और सिर्फ 12 लाख रुपए रखा है, जो कि 12 लाख रुपए में अपना यह मकान अर्जेंट बेचना चाहते हैं। तो दोस्तों, अगर आपके पास 12 लाख का बजट है और इतने बजट के साथ अगर आप इस मकान को खरीद सकते हैं, परचेस कर सकते हैं, तो देरी ना करते हुए आप हमें कमेंट माध्यम से बता सकते हैं। वह हमारे यूट्यूब के अबाउट सेक्शन में जाकर वहां पर आपको जो ईमेल आईडी मिलेगी, उस ईमेल आईडी के ज़रिए आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। तो वहीं पर हम आपको इस मका-, bikaumakan के मालिक का नंबर दे देंगे, आप उनसे बात करके इस मकान को बहुत ही सहज तरीके से खरीद सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आप किसी अन्य राज्य से हैं या किसी अन्य लोकेशन से हैं और उस लोकेशन पर अगर आप सस्ता मकान खरीदना चाहते हैं, कम रेट वाला मकान लेना चाहते हैं, तो आपको किस लोकेशन पर कहाँ पर मकान चाहिए और कितने प्राइस तक मकान चाहिए, तो वहाँ के जो प्रॉपर्टी डीलर होंगे हम उनसे संपर्क करके आपके द्वारा बताए गए लोकेशन के जो भी सस्ते bikaumakan होंगे उनकी वीडियो बनाकर अपने चैनल पर अपलोड करेंगे, ताकि आपको भी शहर में बने हुए सस्ते से भी सस्ते मकान सबसे पहले मिल सके और आप उस मकान में सबसे पहले शिफ्ट हो सकें। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल के माध्यम से अपना कोई भी मकान, प्लॉट, ज़मीन को बेचना चाहते हैं या फिर सेल करवाना चाहते हैं, आपके प्रॉपर्टी की कीमत आपको अच्छी नहीं मिल पा रही है, तो दोस्तों आप हमें बता सकते हैं कि आपको किस लोकेशन पर कहां पर मकान बेचना है और कितने प्राइस तक मकान बेचना है। वो वीडियो आप हमारे कॉन्टैक्ट आईडी पर भेज दीजिए, तो वह वीडियो हम अपने चैनल पर अपलोड करके अपने दर्शकों को दिखाएंगे। तो चलिए बात कर लेते हैं इस bikaumakan की लोकेशन के बारे में और आपको बता देते हैं यह मकान प्रॉपर तरीके से कहां पर बिकाऊ है। तो दोस्तों, यह मकान आपको उत्तर प्रदेश के राज्य लखीमपुर डिस्ट्रिक्ट में यह मकान देखने को मिल जाता है, जो कि लखीमपुर सीतापुर बाईपास के निकट ही यह मकान आपको देखने को मिल जाता है, जो कि प्रॉपर लोकेशन इसकी सीतापुर बाईपास रोड के पीछे यह मकान बना हुआ है। तो दोस्तों, यह मकान बहुत ही अच्छा है, अगर आप ख़रीदना चाहें तो आप ख़रीद सकते हैं। तो दोस्तों, तब तक के लिए हम अपने इस वीडियो से अलविदा चाहते हैं। मिलते हैं किसी अन्य वीडियो के साथ व किसी अन्य सस्ते से भी सस्ते bikaumakan के साथ। जय हिंद।